मुख्तार की मौत के बाद कैदी नहीं खा रहे सब्जी दाल। जहर के चलते मौत के इल्जाम से खौफ में बांदा जेल के कैदी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक टमाटर में नमक डाल रोटी भात खा रहे कैदी। उत्तर प्रदेश की बांदा जेल में कैद रहते हुए मुख्तार अंसारी की मौत सुर्खियों में है। पोस्टमार्टम के मुताबिक मुख्तार की मौत हार्ट अटैक से हुई है, लेकिन मुख्तार के परिजनों की तरफ से जहर देकर मारे जाने का संगीन इल्जाम भी चर्चा में है, जिसके चलते बांदा जेल में बंद कैदी खौफ में है। सूत्रों के मुताबिक एक खबर सामने आ रही है कि मुख्तार की मौत के बाद जेल में कैदी सब्जी दाल खाने से बच रहे हैं और कच्चे टमाटर में नमक डाल उससे रोटी चावल खा रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बंदियों में मुख्तार की मौत के बाद से डर बना हुआ है। मुख्तार को खाने में जहर देकर मारे जाने के इल्जाम के बाद से कई कैदी खाने से भी खौफ खा रहे हैं। सब्जी और दाल से तौबा कर कच्चे टमाटर में नमक डालकर रोटियां खा रहे हैं। यहां तक कि खौफ का आलम यह है कि बंदी ना तो हंस बोल रहे हैं और ना ही टेलीविजन देख रहे हैं। इतना ही नहीं, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पेशी पर आए कैदियों ने बताया कि जेल में सुबह और शाम पुलिस का फ्लैग मार्च हो रहा है। जेल के अंदर सख्ती बढ़ा दी गई है। एक दूसरे से अधिक बात करने और बैरक के अंदर आवाजाही को लेकर नियम कड़े कर दिए गए हैं। जेल के माहौल में सन्नाटा छाया हुआ है। हालांकि जेल अधिकारियों की तरफ से इन सभी खबरों को खारिज करने की भी बात सामने आ रही है। गौरतलब है कि बीते करीब ढाई साल से बांदा की जेल में बंद मुख्तार अंसारी की मौत हार्ट अटैक से हो गई। बीती गुरुवार की शाम जेल में तबीयत बिगड़ने पर अंसारी को रात में मेडिकल कॉलेज में शिफ्ट कराया गया। वहां रात 10 बजे के करीब मुख्तार की मौत हो गई। इस घटना से दो दिन पहले भी मुख्तार की तबीयत खराब होने पर अस्पताल में शिफ्ट कराया गया था। परिवार में मुख्तार के भाई अफजाल अंसारी और बेटे उमर अंसारी पूरी घटना को साजिश करार दे रहे हैं। आपको बता दें कि पहले भी मुख्तार को स्लो पॉइजन देने के आरोप सामने आए थे। फिलहाल कैदियों की सब्जी और दाल से दूरी बनाने वाली खबर तेजी से वायरल हो रही है। Bureau report, NTTV Bharat.